तो ISL Season 8 का मैच नंबर उनतालीस हो चुका है खत्म। मैच हो रहा था Hyderabad FC versus SC East Bengal और इस मैच पे हमें वन वन स्कोर लाइन देखने को मिला, यानी कि मैच ड्रॉ हो गया था। दोनों टीमों ने बहुत ही अच्छा खेला है। कहीं ना कहीं हमें लग रहा था कि हैदराबाद एफसी बहुत ही आसानी से इस मैच पे जीत हासिल कर सकता है, क्योंकि एससी ईस्ट बंगाल का हाल अभी फिलहाल बहुत ही पतला है। लेकिन एससी ईस्ट बंगाल ने बहुत ही ज़बरदस्त उनको टक्कर का मुकाबला दिया है, जिसके चलते स्कोर लाइन वन वन पर ही खत्म हुआ है और दोनों को एक एक पॉइंट मिल चुका है। हैदराबाद एफसी अगर जीत पाता तो भाई वो सेकंड पोजीशन पर पहुंच जाता। मुंबई सिटी एफसी के साथ एक टक्कर का मुकाबला उनका हो सकता था पॉइंट टेबल में, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। एससी ईस्ट बंगाल ने यहाँ पर चीज़ों को रोक दिया है हैदराबाद एफसी के लिए। चलिए इस मैच के हम लोग रिव्यू कर लेते हैं। यहाँ पर मैं आपको मैच स्टोरी बताऊंगा, मैच स्टैट बताऊंगा और साथ साथ कौन सा खिलाड़ी इंपॉर्टेंट था इस मैच पे वो भी बताने की कोशिश करूंगा। तो सबसे पहले अगर दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन देखा जाए तो हैदराबाद एफसी का मैंने आपको जिस तरीके से बताया था प्रीव्यू वीडियो में उस तरीके का ही नजर आया है। एससी ईस्ट बंगाल में थोड़ा बहुत हमें चेंज देखने को मिला है। हैदराबाद एफसी में Laxmikant Kattimani as a goalkeeper था, उसके बाद Chinglensana, Akash Mishra, Joao Victor, Aniket Jadhav, Edu Garcia का भाई एंट्री हुआ था, यहाँ पर एक छोटा सा चेंज था। उसके बाद हितेश शर्मा, निखिल पुजारी, जुएल चीनीज, बार्थोलोम्यू ओगबेचे और रोहित धानू मौजूद था। एस ईस्ट बंगाल में मौजूद था भाई अरिंदम भट्टाचार्य, मैंने आपको बताया था कि एज ए कीपर वो रहने वाला इस मैच पे। उसके बाद तुमिस्लाव जॉयना लॉरेन को था यहाँ पर, हीरा मंडल, राजू गायकवाड़, मोहम्मद रफीक, उसके बाद सौरभ दास का एंट्री हुआ था, अमीर डेरसोविक, उसके बाद हमटे, अमरजीत सिंह क्याम और डेनियल चिमाचू को। तो कुछ इस तरीके का ही लाइनअप हमें नजर आया है। पहले मिनट से ही भाई दोनों टीम बहुत ही अच्छी तरीके से अपना सेटअप दिखाना स्टार्ट कर दिया था। हैदराबाद एफसी ज़्यादा हावी हो रहा था कुछ देर तक, लेकिन धीरे धीरे एससी ईस्ट बंगाल भी यहाँ पर कमबैक किया है और मैच बहुत ही टाइट नजर आ रहा था, क्योंकि एससी ईस्ट बंगाल डिफेंड बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पर किया है। मिडफील्ड में भी आज हमें थोड़ा बहुत क्रिएटिविटी नजर आया था एससी ईस्ट बंगाल का। और इस मैच पे एससी ईस्ट बंगाल ने पहले भाई बढ़त ले लिया था 20 मिनट पर, एक फ्री किक यहाँ पर भाई अर्जित किया था और उस फ्री किक को कन्वर्ट किया पर आमिर डेरसोविक ने, एकदम डायरेक्ट फ्री किक से उन्होंने गोल लगाया है। हाँ, लक्ष्मण कट्टीमानी के हाथ में लाकर बॉल घुस गया था, लेकिन शॉट ऑन टारगेट था और यहाँ पर एक जीरो से बढ़त मिल चुका था एससी ईस्ट बंगाल का। लेकिन ये भाई ज़्यादा देर तक टिका नहीं है, क्योंकि हैदराबाद एफसी भी बहुत ही अच्छी तरीके से कमबैक करने की कोशिश किया था। और 35 मिनट पर हैदराबाद एफसी के अंकित मुखर्जी लेफ्ट फ्लैंक से एक ज़बरदस्त क्रॉस डाला था और उस क्रॉस को भाई हेड देकर घुसा दिया था बार्थोलोम्यू ओगबेचे गोल पोस्ट के अंदर, यानी कि अनिकेत यादव ने यहाँ पर असिस्ट किया था, गोल किया था बार्थोलोम्यू ओगबेचे ने। क्या ज़बरदस्त यहाँ पर भाई उनका फिनिश था और जो क्रॉस था भाई वो भी बहुत ही सटीक था, एकदम नपा तोला क्रॉस था यहाँ पर ओगबेचे के लिए। ओगबेचे बहुत ही आसानी से यहाँ पर गोल दाग दिया। वन वन स्कोर लाइन हो गया था पहले हाफ में ही। पहले हाफ भाई बहुत ही ज़्यादा एंटरटेनिंग था, हमें दो दो गोल देखने को मिला है। और उसके बाद जब भाई सेकंड हाफ स्टार्ट हुआ, यहाँ पर हमें एक चेंज देखने को मिला है हैदराबाद एफसी की तरफ से, रोहित धनु के जगह साहिल तोबरा को यहाँ पर डाला गया था। और उसके बाद मैच स्टार्ट हुआ।
फर्स्ट हाफ के बाद जब सेकंड हाफ स्टार्ट हुआ भाई और भी ज़्यादा ऊर्जा हमें नजर आ रहा था हैदराबाद एफसी में। खास करके एससी ईस्ट बंगाल जिस तरीके से ऊर्जा दिखाया था पहले हाफ में, उसके तुलना में भाई हैदराबाद एफसी बहुत ही अच्छा किया था अपना स्टार्ट सेकंड हाफ का। बहुत ही अच्छा अच्छा थ्रेटनिंग चांस को क्रिएट किया था, लेकिन चांस को भुना नहीं पा रहा था। बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हम लोग कहेंगे कि हैदराबाद एफसी सेकंड हाफ में रहा है। और उसके बाद एक और चेंज हमें देखने को मिला है हैदराबाद एफसी की तरफ से, जोएल चीनेज के जगह यहाँ पर जवियर सेवेरियो को भेजा गया था और उन्होंने आकर भाई अच्छा प्रभाव डाला था। एससी ईस्ट बंगाल की तरफ से भी यहाँ पर एक चेंज हमें देखने को मिला, डैनियल चिमाचुकू की जगह बलवंत सिंह को यहाँ पर भेजा गया था। हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि उनको प्लेइंग इलेवन में शामिल किया जाए, लेकिन उनको शामिल नहीं किया गया था, उनको बेंच पर रखा गया था और उनका एंट्री हो चुका था 64 मिनट पर। उसके बाद एक और चेंज हुआ, यहाँ पर अमरजीत सिंह क्याम के जगह हाउकिप को भेजा गया। हाउकिप भाई बहुत ही अच्छा परफॉर्म करे, उनको और भी मौका देना चाहिए। और ये दोनों खिलाड़ी आकर भाई अटैकिंगली बहुत ही अच्छा इफेक्ट फैला था एससी ईस्ट बंगाल की तरफ से। मज़ा आ रहा था भाई मैच देखने में, क्योंकि चांस दोनों की तरफ से ही आ रहा था। उसके बाद एक और चेंज हमें देखने को मिला हैदराबाद एफसी की तरफ से, दो दो चेंज यहाँ पर हुआ था लगातार। एडू गार्सिया के जगह वनन आया था और हितेश के जगह यहाँ पर एडन डी सिल्वा को भेजा गया था। लेकिन इतना ज़्यादा भाई अब कुछ हमें प्रभाव नहीं नजर आया, दोनों ही डिफेंड करने की कोशिश कर रहा था कि इस स्कोर लाइन पर मैच को ख़त्म किया जाए। हैदराबाद एफसी ने अंत में आकर थोड़ा दमखम दिखाया था कि उनको एक और गोल चाहिए जीतने के लिए, तो उन्होंने चेष्टा किया था, लेकिन एससी ईस्ट बंगाल की अगर मैं बात करूँ तो उनको डीप डिफेंस करना पड़ रहा था। राजू गायकवाड़ इंजरी के चलते भाई बाहर हो गया था, उनके जगह डैनियल गोम्स को अंदर डाला गया। उसके बाद हमटे के जगह नावडेम आया था। लेकिन अगर हम लोग अगर देखें पूरी तरीके से भाई मैच एकदम फीका पड़ गया था। आते आते दोनों ही बहुत ही ज़्यादा टायर्ड नज़र आ रहा था, लेकिन हैदराबाद एफसी ने अंत में आकर दमखम दिखाया था, उन्होंने अच्छा खेला था। और एक और चेंज हुआ था एससी ईस्ट बंगाल की तरफ से, अमित डेरोसिबी की जगह यहाँ पर भाई लुआंग को भेजा गया था और अनिकेत यादव को बाहर करके अब्दुल को भेजा गया था यहाँ पर हैदराबाद एफसी के तरफ से। और उसके बाद हमें कुछ ज़्यादा यहाँ पर नज़र नहीं आया है। नब्बे मिनट ख़त्म हुआ, सात मिनट एक्स्ट्रा टाइम था, लेकिन वहाँ पर भी कोई गोल नहीं आया है और मैच का स्कोर लाइन वन वन हुआ, मैच ड्रॉ हो चुका है, दोनों को ही एक एक पॉइंट मिल गया है। इसके बाद अगर मैं स्टैट्स की बात करूँ तो स्टैट्स में आपको हैदराबाद एफसी अच्छी खासी तरीके से नज़र आएगा, उनका स्टैट बहुत ही अच्छा रहा इस मैच पे। अगर किसी को जीत मिलना था तो भाई हैदराबाद एफसी को ही मिलता है यहाँ पर, क्योंकि उन्होंने बहुत ही अच्छा खेला है। शॉट उन्होंने ज़्यादा लगाया है, चांसेस भी उन्होंने ज़्यादा क्रिएट किया है। बॉल पोजीशन उनके पास ही था, 59% बॉल पोजीशन उनके पास था, 41% था ईस्ट बंगाल का। उसके बाद पासेस भी बहुत ही अच्छा खेला है उन्होंने, बहुत ही ज़्यादा पासेस उनके पास मौजूद है। उसके बाद अगर मैं बात करूँ शॉट ऑन टारगेट की तो छः शॉट ऑन टारगेट यहाँ पर हैदराबाद एफसी की तरफ से आया है। यहाँ छः शॉट ऑन टारगेट और एक शॉट ऑन टारगेट था एससी ईस्ट बंगाल की तरफ से, जो कि गोल में तब्दील हुआ। उसके बाद चार शॉट ऑफ टारगेट था यहाँ पर हैदराबाद एफसी की तरफ से, छः शॉट ऑफ टारगेट था यहाँ पर SC EastBengal की तरफ से। बाकी अगर देखा जाए तो सभी मामलों में हैदराबाद एफसी कहीं ना कहीं ज़्यादा अच्छा रहा है। इंटरसेप्ट की अगर बात की जाए तो यहाँ पर ज़्यादा डिफेंड किया है एससी ईस्ट बंगाल, तो उनके तरफ भी भाई 27 इंटरसेप्शन है, 10 इंटरसेप्शन है यहाँ पर इस हैदराबाद एफसी का। तो कुछ इस तरीके का ही स्टैट है। स्टैट में मुझे तो क्लियर तरीके से हैदराबाद एफसी का पलड़ा भारी नज़र आ रहा है। नेक्स्ट इसके बाद चलिए कुछ इंपॉर्टेंट खिलाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं इस मैच के। तो हैदराबाद एफसी का अगर पहले देखा जाए तो इनके तरफ से इनका गोलकीपर एक एवरेज परफॉर्मेंस डाला है। डिफेंसिव लाइन पर भाई आकाश मिश्रा, चिनन सना बहुत ही अच्छा आज काम किया है। ये दोनों खिलाड़ी के ऊपर पूरा चीज़ आ रहा था क्योंकि वन ऑन प्लेइंग में मौजूद नहीं था, उनके जगह आज मौका मिला था एडू गार्सिया को। उसके बाद अगर मिडफील्ड की बात किया जाए तो जाओ विक्टर भाई वन ऑफ द बेस्ट खिलाड़ी साबित हुआ इस मैच पे। उसके बाद एडू गार्सिया, अंकित जादव, निखिल पुजारी, ये सभी खिलाड़ी ने अपना परफॉर्मेंस करके आज दिखाया है। उसके बाद फॉरवर्ड की अगर बात किया जाए तो भाई ओगबेचे आज गोल स्कोरर है और उनका परफॉर्मेंस बहुत ही खास रहा है। जुएल चीनीज कहीं ना कहीं आज थोड़ा फीका रहा है, रोहित धानू भी थोड़ा फीका रहा है, उतना अच्छा उन्होंने परफॉर्मेंस नहीं किया है जितना हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे उतना अच्छा नहीं आया, क्योंकि ईस्ट बंगाल उससे बेहतर करके दिखाया है डिफेंसिवली। तो ईस्ट बंगाल में अरिंदम भट्टाचार्य ने अच्छा खेला है आज, उनका गोलकीपिंग में भाई कोई संदेह नहीं है, उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन किया है, उनके तरफ से आज उतना ज़्यादा गलती नहीं हुआ है। डिफेंसिवली अगर देखा जाए डिफेंडर में तो तोमिस्लाव बहुत ही अच्छा खेला है, जॉलन नोरेन को। उसके बाद हीरा मंडल ने अपना भाई जान झोंक दिया था इस मैच पे, उनका परफॉर्मेंस एकदम टॉप क्लास था, एकदम एंड मिनट तक उन्होंने बहुत ही अच्छा खेला है, एंड सेकंड तक उन्होंने खेला है। उसके बाद मिडफील्ड की अगर बात किया जाए तो भाई आमिर ने आज गोल स्कोर किया है तो उनका परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। मोहम्मद रफ़ीक, उसके बाद हमटे भाई क्या ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है इस मैच में, उनको hero of the match choose किया गया। हमटे का परफॉर्मेंस काबिल तारीफ था, उन्होंने बहुत ही अच्छा खेला इस मैच पे मिडफील्ड में रहकर। फॉरवर्ड की अगर बात किया जाए तो कहीं ना कहीं डैनियल चीमा चुकू के पास एक शानदार मौका था, उन्होंने मिस किया है तो थोड़ा फीका गया उनका भाई फॉर्म आज भी। उसके बाद अगर देखा जाए तो हाउकिप आकर भाई सेकंड हाफ में अच्छा प्रभाव डाला था। तो कुछ इस तरीके का ही भाई इस मैच पे हमें स्टैट्स और खिलाड़ी के बारे में देखने को मिला है। आप लोग भी क्या सोच रखते हो इस मैच के ऊपर कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। फिलहाल के इस वीडियो को यहीं पर एंड कर रहा हूँ। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।